आज क्विज़ का जो पहला क्वेश्चन था, वो ये था कि the unit of rate constant and rate of reaction are same for first order, zero order, second order और थर्ड ऑर्डर। तो जो यूनिट है रेट कांस्टेंट की, वो ज़ीरो ऑर्डर के लिए है मोल पर लीटर पर सेकंड। यही यूनिट है आपकी रेट of reaction की भी। तो इसका आएगा ऑप्शन बी। जो सेकंड क्वेश्चन है आपका, वो ये है कि for a reaction of the type A mole of A, ठीक है, ये वैसे ऐसे लिखा जाना चाहिए था, A mole of A react with B mole of B to give product, और आपने क्या कैलकुलेट करना है, minus D A by D T. तो हम इस रिएक्शन के लिए rate of reaction कैसे लिख सकते हैं? पहले मैं इन टर्म ऑफ ए लिख रहा हूँ, इन टर्म ऑफ ऑफ ए होगा minus D A by D T, minus represent कर रहा है, कंसंट्रेशन क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। साथ में मुझे इसको डिवाइड करना पड़ेगा इसके स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से, जो कि है स्मॉल ए। उसी तरह से इन टर्म ऑफ बी मैं कैसे लिख सकता हूँ, minus D B by D T divided by its stoichiometric coefficient which is B. तो हमें क्या कैलकुलेट करना है, minus D A by D T, ये कैलकुलेट करना है। तो ये वहाँ जाके किसमें चले जाएगा, मल्टीप्लाई में, और ये हो जाएगा minus A by B D B by D T. तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी। थर्ड क्वेश्चन है ए गैसियस रिएक्शन, मेरे पास एक गैसियस रिएक्शन है जिसमें ए टू कन्वर्ट होते हैं B plus half of C में। जो इनिशियल कंसंट्रेशन है, जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुई है तब जो रिएक्शन मिक्सचर है उसका जो प्रेशर है वो है हंड्रेड एम एम, और पाँच मिनट रिएक्शन होने के बाद जो प्रेशर हो जाता है वो कितना हो जाता है, वन ट्वेंटी एम एम। आपने क्या कैलकुलेट करना है, rate of disappearance of A two, ठीक है। तो rate of disappearance of A two क्या होगा, change in pressure with respect to change in time, ठीक है। गैसियस रिएक्टेंट में हम ऐसे ही करते हैं। अब ए टू का जब एक मोल डिकम्पोज हो रहा है तो एक मोल ही बी प्रोड्यूस हो रहा है और हाफ मोल क्या प्रोड्यूस हो रहा है, सी। अब मान लीजिए इनिशियली जो प्रेशर था वो था हंड्रेड एम एम, तो बी और सी तो प्रोड्यूस नहीं हुए थे, तो बी और सी की कंसंट्रेशन कितनी होगी या फिर प्रेशर कितना होगा, ज़ीरो। अब हमने ये मान लिया कि पाँच मिनट के बाद जो ए टू है वो किसमें कन्वर्ट हो गया, बी और हाफ ऑफ सी में। अब ए टू यदि कन्वर्ट हुआ बी और सी में तो ए टू का प्रेशर क्या हो गया, कम हो गया। अब मान लीजिए इसका प्रेशर कितना कम हो गया, माइनस पी एम एम, तो पी एम एम कम हो गया, तो अब ए टू का प्रेशर कितना रह गया, हंड्रेड माइनस पी, ठीक है। तो जब इसका एक मोल डिकम्पोज हो रहा था देखिए, तो एक मोल ही बी बन रहा था, इसका मतलब यदि इसका प्रेशर पी एम एम कम हो रहा है तो बी का कितना बढ़ रहा है प्रेशर, पी एम एम, ठीक है। उस तरह से सी का कितना बढ़ेगा, ये बढ़ेगा हाफ ऑफ पी, तो ये आ जाएगा pressure after time five minutes, ठीक है। और वो वैल्यू कितनी दे रखी है देखिए 120 के, तो ये जो टोटल सम है ये किसके बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा 120 के बराबर, ठीक है। पी से पी कैंसिल हो जाएगा और यदि आप इसको सॉल्व करोगे तो P is equal to ये आ जाएगा आपका 40 एम एम, ठीक है। इतना प्रेशर कम हो जाएगा ए का आफ्टर फाइव मिनट्स, ठीक है। तो minus D A two by D T जो हमने कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो ये किसके बराबर होगा, चेंज इन प्रेशर, कितना प्रेशर चेंज हुआ 40 M M upon D T change in time कितना फाइव मिनट्स, ठीक है। तो इसको आप अगर कैंसिल करोगे तो ये आ जाएगा आपका एट एम एम पर मिनट, ठीक है। तो इसका जो आंसर है ये आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इन एक्सपेरिमेंट एक रिएक्शन को स्टडी किया गया है, A plus two B convert होता है सी प्लस टू डी में। The initial rate at T is equal to zero, T is equal to zero का मतलब रिएक्शन अभी स्टार्ट नहीं हुई है, बिल्कुल स्टार्टिंग का रेट है ये। दे रखा कितना, two point six into ten S to power minus two, capital M, capital M है आपका मोल पर लीटर पर सेकेंड। आपने क्या कैलकुलेट करना है, minus D B by D T, simple. तो रेट ऑफ रिएक्शन कैलकुलेट करो इन टर्म ऑफ ए, तो होगी minus D A by D T is equal to B की टर्म में minus one by two D B by D T, ठीक है। तो रेट कितना दे रखा है initial, two point six into ten raise to power minus two mole per litre per second, ठीक है। आपको कैलकुलेट करना क्या है, minus D B by D T, इसको कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है। टू इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी five point two into ten raise to power minus two mole per litre per second. तो इसका आंसर आएगा आपका बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डिकम्पोजिशन दे रखी है आपको एन टू ओ फाइव की, ठीक है, four N O two plus O two में rate and rate constant are values दे रखी हैं आपको। ये रेट की वैल्यू दे रखी है और ये रेट कांस्टेंट की वैल्यू दे रखी है। अब आप ज़रा इनकी यूनिट्स को देखिए, ठीक है, ये यूनिट ये बता रही हैं कि जो आपकी रिएक्शन का ऑर्डर है वो कौन सा ऑर्डर है आपका, फर्स्ट ऑर्डर, ठीक है। तो अगर आपकी रिएक्शन फर्स्ट ऑर्डर है तो रेट ऑफ रिएक्शन कैसे लिखते हो आप, rate is equal to K into concentration N two O five की पावर वन, क्योंकि रिएक्शन कौन सी आपकी ये फर्स्ट ऑर्डर है। तो यहाँ से आप कंसंट्रेशन कैलकुलेट कर लीजिए एन टू ओ फाइव की, ठीक है। तो ये कैसे आएगी, रेट अपॉन में क्या आ जाएगा के, ठीक है। रेट की वैल्यू है आपकी one point zero two into ten raise to power minus four mole per litre per second upon three point four into ten raise to power minus five per second, ठीक है। पर सेकेंड से पर सेकेंड कैंसिल हो जाएगा। यदि आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा आपका थ्री, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B. Next question है आपका, एक सब्सटेंस है जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स, ठीक है। The time it takes for completion of the reaction, reaction जब कंप्लीट हो जाएगी तो कितना टाइम लगेगा। जो जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स है उसमें जो टी की वैल्यू कैलकुलेट की जाती है वो इस तरह से कैलकुलेट की जाती है, A naught minus A by K, ठीक है। तो टी है आपका ये time for the reaction to complete. तो ये देखिए ऊपर कंसंट्रेशन है, नीचे क्या आपका रेट कांस्टेंट, ठीक है। तो option number A is the right answer. Next है आपका a plot of one by T versus log of K, one by T and log of K, ये ये लाइन इस तरह से आती है आपकी, ठीक है। इसको हम, इसका जो स्लोप होगा उसकी वैल्यू दे रखी है आपकी ten raise to power four kelvin, ठीक है। तो इसका जो स्लोप होता है उसकी जो हम वैल्यू निकालते हैं वो इस तरह से निकालते हैं, ई ए बाई are, ये है आपका स्लोप।
ठीक है, और यहाँ पर स्लोप की वैल्यू कितनी दे रखी है, ये दे रखी है आपकी ten raise to power four kelvin. ठीक है, तो अब हमें निकालना क्या है, एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी। एक्टिवेशन एनर्जी है तुम आपकी ई ए, तो ई ए बराबर किसके हो जाएगा, R into ten raise to power four kelvin. ठीक है, इसको यदि आप सॉल्व करोगे, इसको सॉल्व करते हैं हम ज़रा, आर, आर की वैल्यू कितनी दे रखी है देखो, आठ पॉइंट तीन एक चार, ठीक है, गुना दस की पावर चार केल्विन। इसकी यूनिट लिख सकते हो जूल पर केल्विन पर मोल। ठीक है, इसको अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा आठ तीन एक चार जीरो जूल पर मोल, क्योंकि केल्विन से पर केल्विन कट जाएगा। ठीक है, अगर आप इसको किलो जूल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी eight three one four kilo joule per mole. ठीक है, तो इसका जो आंसर आएगा आपका वो आएगा आपका D, eighty three point one four kilo joule per mole. Next question है आपका, in a reversible reaction E A for forward and backward reaction दे रखी है। ठीक है, इस तरह से समझो आप इसको। ठीक है, ये एक रिएक्शन है, ठीक है, ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रही है। ठीक है, ये फॉरवर्ड रिएक्शन है और ये बैकवर्ड रिएक्शन है। ठीक है, तो फॉरवर्ड रिएक्शन है उसके लिए जो एनर्जी चाहिए वो चाहिए आपको 50 किलो जूल। ठीक है, मान लिए एक्स है, ये जो इंटरमीडिएट बीच में बना है, यदि इसको 50 किलो जूल एनर्जी मिल जाएगी तब ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, फॉरवर्ड रिएक्शन में चला जाएगा। और यदि इसको 30 किलो जूल एनर्जी मतलब कम मिलती है तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका, उल्टा बैकवर्ड रिएक्शन में चले जाएगी आपकी रिएक्शन। ठीक है, तो आपको कैलकुलेट क्या करना है, डेल्टा ई। तो डेल्टा ई कैलकुलेट करने के लिए रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन के लिए जितनी एनर्जी चाहिए minus rate of backward reaction के लिए जितनी एनर्जी चाहिए, तो वो आ जाएगी आपकी डेल्टा ई। तो ये आ जाएगा आपका 20 किलो जूल। नेक्स्ट आपका how enzymes increase the rate of reaction. ठीक है, ये हमने डिटेल में करा था कि कैसे एंजाइम, एंजाइम क्या काम करते हैं। एंजाइम एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देते हैं, जितनी एक्टिवेशन एनर्जी कम होगी रिएक्शन उतनी ही फास्ट होगी। नेक्स्ट आपका which of the following statement is not true according to collision theory of reaction. ठीक है, तो ये इनकरेक्ट है कि जो सभी कोलिजन, कोलिजन है वो इफेक्टिव नहीं होते और सभी प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होते।